जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि तैंग शांग और बागी सब एंपरियर बैटल टीम से लड़ रहे थे और इस लड़ाई में ओपनेंट ने जीवू को घायल कर दिया था अब तैंग शांग जीवू को बेहोश हालत में देख कर बहुत गुसे में आता है और बागी टीम मेंबर्स को भी ये बिलकुल अच्छा नहीं लगता और अब उनका सामना करने के लिए कैट गर्ल और मिस्टर दाई जाते हैं कैट गर्ल और मिस्टर दाई अपनी अपनी सोल पार को एक दूसरे में फ्यूस करते हैं और फिर एक अलग सा बीस जो बनता है उससे उन पर अटाक करते हैं अब एक दूसरे के अंदर सोल पार फ्यूस करने के लिए उन्हें एक दूसरे पर भरोसा होना जरूरी था और क्योंकि उनकी सोल पार एक दूसरे से बहुत अच्छे से फ्यूज हो गई है इसलिए यहां से यह कंक्लूड हो जाता है कि मिस्टर दाई और कैट गर्ल एक दूसरे पर क्रस्ट करते हैं अब फिर उनका ये अटाक बहुत डामज देने वाला था लेकिन अब भी आपनिन टीम का वो लोग कुछ नहीं बिगार पाते और कैट गल खुद इसमें कमजोर हो जाती है अब तैंग शैंग को गुसा आता है और वो गुसे में हाकर अपनी थर्ड स्पिरिट रिंग का यूज करके अपनी म्यूटेटट सोल पार को निकालता है और उन पर पोईजन स्टिंग से वार करने लगता है तैंग शैंग इतना जादा एक्रसिव हो चुका था कि वो बिना कुछ दे के उन पर अटाक करता है और इनमें सब उसके जहर से अफेक्ट हो जाते हैं और अब तैंग शैंग के खिलाफ कोई नहीं खड़ा था इसलिए तैंग शैंग की टीम जीट जाती है अब तैंग शैंग को उसके टीचर की बात याद आती है कि उसे किसी की जान नहीं लेनी है इसलिए वो एक-एक करके सबका poison निकालने के लिए ready हो जाता है लेकिन opponent team में जो warrior है जिसके पास healing power है उसे वो जीवू को ठीक करने को कहता है जिस पर जब जीवू को वो अपने healing soul power से ठीक कर देता है तब tank shank भी सबका poison निकाल देता है और फिर वो जीत का हार पहन कर वहाँ से चले जाते हैं अब हारी हुई team अपने room में आकर बैठी है और सब उदास हो रहे होते हैं लेकिन इस team का captain यानि leader उन्हें धीरश देता है और failure से सीखने के लिए motivate करता है वहीं दूसरी team श्रेक स्कूल के बच्चे ग्रांड मास्टर के पास आते हैं और अपनी जीत का बखान करने लगते हैं और बहुत मस्ती मजाग करते हैं अब इन्होंने बहुत जादा intense training की थी इसलिए Mr. Zao इन सभी बच्चों के लिए कुछ दिनों का rest मांगता है जिस पर ग्रांड मास्टर उन्हें 15 दिन का rest देने को ready हो जाता है और कहता है कि 15 दिन बाद तुम्हारे phase 3 की training स्टार्ट की जाएगी अब वो बात कर ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ opening team का captain आता है और surprisingly वो Dean और Mr. Zao को greet करता है अब यहाँ से हमें पता चलता है कि इसका नाम कीमिंग है और यह पहले श्रेक स्कूल का ही एक student था दिन उसे फिर Grand Master से मिलवाते हैं और वो Grand Master को नमस्ते बोलता है लेकिन Grand Master उसको तेड़े मुसे देखता है इससे सभी को अजीब लगता है लेकिन फिर हमें यहाँ से यह पता चलता है कि Grand Master असल में इसका चाचा है यह दोनों एक ही परिवार से हैं लेकिन Grand Master की अपने पापा और अपने बड़े भाई से अनबन हो गई है और Grand Master सारे रिष्टे नाते तोर कर उनसे दूर भागाया है अब फिर कीमिंग अपने जूनियस से मिलता है लेकिन वहाँ उसे पता चलता है कि यह Shrek स्कूल का लास्ट पैच है क्योंकि Shrek स्कूल की financial दिकत अवे भी खतम नहीं हुई है सब बहुत जादा दुखी होते हैं क्योंकि Shrek स्कूल है ही इतना अच्छा कि लोग इसे अपना मानने लगते हैं लेकिन उनका अपना अब ये स्कूल बंध होने वाला है अब फिर Shrek स्कूल के बच्चे अपने क्रेडिट्स को लेने के लिए सोल एरीना में जाने लगते हैं वो फिर क्रेडिट्स लेने जाते हैं और उन सबे के क्रेडिट्स बहुत अच्छे आते हैं और सब सिल्वा बैच पर पहुँच गए होते हैं लेकिन तैंक शैंग गोल बैच पर पहुँच चुका था जिस वज़े से सब बहुत खुश होते हैं और वही दूसरी तरफ कीमिंग अपनी घायल टीम के साथ वापस अपने घर जाने लगता है लेकिन तवी रास्ते में वहां ग्रैंड मास्टर आता है जो अकेले में कीमिंग से मिलना चाहता था कीमिंग और ग्रैंड मास्टर आपस में बाते करती हैं जिसमें कीमिंग पहले तो ग्रैंड मास्टर से वापस घर चलने को कहता है क्यूंकि कीमिंग के पापा और भाई वगरा सब grandmaster को बहुत याद करते हैं लेकिन grandmaster मना कर दीता है और अब grandmaster आज के match के बारे में बात करता है जिसमें वो कहता है कि आज की तुमारी हार का कारण तुमारी arrogance था कीमिंग भी उनकी ये बात accept कर लीता है क्योंकि वो हमेशा अपनी ब्लू टाइटनिंग आर्टेक्स के एरोगिंस में ही रहता है जिस वच ऐसे आज का मैच वो हार गया वो आगे से इस मिस्टेक को दुबारा ना करने को कहता है जिस पर अब वो ग्रांड मास्टर का शिश्य बनने का पूछता है जिस पर ग्रांड मास्टर उसे मना कर देते हैं क्योंकि वो सिर्फ श्रेक्ट स्कूल में पढ़ाता है और वो उसे कहता है कि कभी तुमें अपनी केपिबिलिटीज का स्तरन आपना हो तो तुम तैंग शैंग से लड़कर देख लेना जिस दिन तुम उसे हरा दोगे उस दिन तुम ग्रेट सोल लैंड मास्टर बन जाओगे अब ये सुनकर की मिंग को अच्छा नहीं लगता क्योंकि उसके एकोडिंग अगर तैंग शैंग और उसके बीच वन तो वन फाइट हो तो वो खुद जीट जाएगा लेकिन ग्रेट मास्टर उसे कहता है कि तुम तैंग शैंग को नहीं हरा पाओगे और ये तुमें आगे आने वाले दिनों में खुद पता चल जाएगा अब बाते करने के बाद वो सब डिनर करने बैठते हैं और वहाँ की मिंग पे मौजूद होता है वो सब की मिंग से बाते करने लगते हैं और उसका लेवल पूछते हैं जिस पर जब वो अपना लेवल 62 बताता है तो सब बहुत जादा शौक होते हैं की मिंग उन सबी की इबिलिटीज को देख कर बहुत खुश होता है की मिंग हेविन डोव इंपीरियल अकादमी के अंदर एक टीचर है और वो अब उन सबी जूनियर्स को अपने स्कूल में पढ़ने के लिए इन्वाइट करता है अब जैसे ही दीन ये सुनता है तो वो गुसा हो जाता है और कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि हम श्रेक स्कूल में इन्हें अच्छे एजुकेशन नहीं दे रहे हैं जिस पर अब ग्रैंड मास्टर वहाँ का महौल ठीक करते हुए कहता है कि इन्हें अब कीमिंग के साथ हेविन दो इंपीरियल अकैडमी के अंदर ही जाना चाहिए क्योंकि एक साल बाद जो कॉंटिनेट इलाइट टूनामेंट है उसमें भाग लेने के लिए सिर्फ रजिस्टर्ट स्कूल से ग्राजुएट होना चाहिए लेकिन हमारा श्रिक स्कूल रेजिस्टर्ट स्कूल नहीं है जिस वज़े से अगर ये बच्चे यहां ग्राजुएट हुए तो ये टॉनमेंट में भाग नहीं ले पाएंगे दीन अभी भी इस बात को स्विकार नहीं कर पा रहा था क्योंकि वैसे भी ये लास्ट बैच है और ये लास्ट बैच बीच में ही श्रिक स्कूल छोड़कर जा रहा है उसने ये श्रिक स्कूल अपने खून पसीने से बड़े प्यार से बनाया था और financial problem होने के बावजूद भी इसको संभाल रहा था लेकिन अब Grand Master की ये सब बाते सुनकर उसका दिल तूट जाता है लेकिन वो उसके oppose भी नहीं जा सकता था क्योंकि असल में जो कुछ Grand Master कह रहे थे वो सब सच था अब वो नारास होकर वहां से चला जाता है लेकिन मोटू उनको समझाने उनके पीछे जाता है और कहता है कि हम सभी को आपने ही स्किल्स दिये हैं लेकिन अब हम बड़े हो गए हैं जिस वज़े से हमें एक नाम की जरूरत है यानि एक ब्रांड की जरूरत है और वो हमें कोई registered school ही दे पाएगा इसलिए हमें वहाँ जाना ही पड़ेगा अब दीन का भी मन थोड़ा हलका होता है और वो इजाज़त दे देता है Grand Master ने असल में एक condition रखी थी कि उस school के अंदर श्रिक स्कूल के सारी teacher इनको पढ़ाएंगे और वो स्कूल सिर्फ अपना नाम और अपनी जगह देगा वहाँ की teacher इन बच्चों को कुछ पढ़ाएंगे या सिखाएंगे नहीं अब सब फिर वापिस श्रिक स्कूल के अंदर आ जाते हैं और उन्हें अब दो महीने बाद Heaven Do Imperial Academy के अंदर जाना था और अब उन्हें दो महीने का rest मिल गया था अब तैंग शैंग निंग रॉंग रॉंग के पास जाता है और उसने जो कुइंग ट्राइब के लिए बहुत सारे hidden weapons बनाई थे उनके बारे में बताता है जिस पर अब वो decide करता है कि जब वो academy पहुँचेगा तब वो कुइंग ट्राइब में जाकर खुद अपने हातों से ये weapons उनको सौब देगा अब फिर तैंग शैंग अपने कमरे में चला जाता है और वहाँ पर वो और भी कई weapons बनाता है और ऐसा करने में उसे बहुत वक्त भी लग जाता है वो अपने सोल पार का भी यूज करता है और फिर एक दिन फाइनली उसका weapon बनकर ready हो जाता है वो सभी को अपने ये weapons दिखाता है और उसकी ताकत को देखकर सब बहुत शौक हो जाते हैं क्योंकि उस weapon से बारी से बारी चीज़ को crush करने के अलावा दूर जगह पर एक rope की तरह भी इस्तमाल कर सकते हैं वो सब को एक-एक weapon दिखता है और सब इसको पाकर बहुत ज़ादा खुश हो जाते हैं क्योंकि ये weapon टैंक शांग ने पिछली memories का use करके बनाया था और इस तरह का weapon इस दुनिया में कही और नहीं मिलता है अब फिर दो महीने पूरे हो जाते हैं लेकिन academy में ले जाने से पहले डीन उनकी थोड़ी training कराना चाहता था इसलिए वो आज सब को भागने के लिए कहता है सब intense training करने के बाद धक हार कर अपने कमरे में लोटाते हैं लेकिन तभी थोड़ी देर बाद तैंग शैंग के कमरे के बाहर जीवू आती है और वो कहती है कि आज की training की वज़े से मेरे पैर दर्द कर रही है इसलिए क्या तुम इने दबा सकते हो जिस पर तैंग शैंग मान जाता है और वो जंकल में जाकर जीवू के मसाज करने लगता है और ये सीन बहुत romantic सा हो जाता है लेकिन सिर्फ जीवू की तरफ से जीवू बहुत मासूम चहरा बना कर उससे flirt करने की कोशिश करती है लेकिन तैंग शैंग अब भी awkward होते हुए उससे सिर्फ दोस्त की तरह ही treat करता है और फिर थोड़े तेर बाद वो दोनों वापिस आ जाते हैं और वापिस आने पर तैंग शैंग के सारे दोस्त उसे छेड़ने लगते हैं क्योंकि उन्होंने सब कुछ देख लिया था और अब ये सीन बहुत जादा funny mood ले लेता है अब उन्हें दो महीने हो चुके थे और उन्होंने किसी से fight नहीं की थी इसलिए दीन अब सभी को soul arena में ले जाने लगता है और वो match के लिए register करता है लेकिन उन्हें पता चल जाता है कि उनके level का वहाँ कोई भी नहीं है क्योंकि वहाँ कोई भी gold bash पर नहीं पहुँचा था अब उनको ढूरने पर एक team मिलती है लेकिन उन्हें सब की level 40 से जादा थी और वो opening team को या तो मार डालते थे या फिर घायल करके छोड़ देते थे उस team का नाम fiend battle team है और वो बहुत जादा खतरनाक है grand master इससे लड़ने को राजी हो जाता है लेकिन दीन और बाकी सब इसके बिलकुल खिलाफ थे क्योंकि इसमें श्रेक स्कूल के बच्चे हारेंगे नहीं बलकि जान से मारे जाएंगे लेकिन फिर grand master दीन के कान में कुछ कहता है और दीन मान जाता है और अब इस लड़ाई के लिए एक sponsorship भी मिल जाता है जिसमें वो अगर वो इस बार जीतेंगे तो उन्हें 30,000 सोने के सिक्य दिये जाएंगे अफिर grand master श्रेक स्कूल के सभी बच्चों को समझाता है कि वो अपनी best बार का use करेंगे और इस बार वो तैंक श्रेक के दिये हुए hidden secret weapons का भी use कर सकते है अगर किसी का खून भी बहाना पड़े तो तुम बहा सकते हो और तुमें रहम दिखाने की कोई जरूरत नहीं अब ये सुनकर सभी शौक तो होते हैं लेकिन ग्रैंड मास्टर की बात का वो उलंगन नहीं कर सकते थे इसलिए सब बच्चे मान जाते हैं और अब मैच शुरू किया जाता है जिसमें सब अपनी अपनी soul force निकालते हैं और अब आपनेंट टीम के सारे लोग एक साथ cat girl पर हमला करते हैं और cat girl डरते हुए एक साथ सभी पर तैंक शैंक का दिया हुआ hidden secret weapon छोड़ देती है और weapon छोड़ते ही वो अपनेंट टीम के सारे लोग एक बार में ही जान से मर जाते हैं अब ये देखकर श्रेक स्कूल के सभी बच्चे उल्टी करने लगते हैं और बहुत डर जाते हैं क्योंकि उन्होंने अपनी लाइफ में कभी भी किसी को जान से नहीं मारा था उन्होंने आज किसी इनसान को सिर्फ एक लड़ाई जीतने के लिए मारा है और ये देखकर तैंग शैंग और मिस्टर दाई के अलावा सब रिग्रेट करने लगते हैं लेकिन तैंग शैंग उन्हें समझाता है कि ग्रैंड मास्टर ने हमें इन्हें जान से मारने के लिए इसलिए कहा क्योंकि ये लोग terrorist group के लोग हैं और इनको मारना जरूरी था Grandmaster असल में उन्हें train करना चाह रहा था क्योंकि उन सबको लड़ना तो अच्छे से आ गया था लेकिन अगर कोई बुरा हद में उनके सामने आया और उसकी जान लेनी पड़ी तो ये श्रेक स्कूल के बच्चे हिचकी चाहना वो उनको युद के लिए तयार कर रहा था अब सब बच्चे समझ जाते हैं और नॉर्मल होने की कोशिश करते हैं अब हाला के दीन को भी थोड़ा दुख होता है लेकिन Grandmaster का ये decision एकदम सही था इसलिए वो दुख छोड़ कर ये decide करते हैं कि जितने भी पैसे हमें मिलेंगे उनमें से 90% हम इन मरे हुए लोगों के परिवार को दे देंगे अब सभी Shrek School के बच्चे रूम में आ जाते हैं और आज की बात की वज़े से उनमें से किसी को नीन भी नहीं आ रही थी लेकिन उनको ये कभी ना कभी तो करना ही था इसलिए वो खुद को संभालते हैं और इसी तरह ये episode खतम हो जाता है